दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं ज्योग्राफी के टॉप 28 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 28 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर देना। और दोस्तों, कोडाई कनाल किस पहाड़ी में स्थित है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसे भारत का कोहिनूर कहा जाता है? जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। Right answer is Andhra Pradesh को दोस्तों भारत का कोहिनूर कहा जाता है। तो पहले क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान पर अलकनंदा और भागीरथी का संगम होता है? तो दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा देवप्रयाग, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? तो राइट आंसर is Tsangpo नाम से जानी जाती है। क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा लेंगून नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा लेंगून नहीं है? तो राइट आंसर is Periyar झील। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, आ, केयाल क्या है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा केरल के लैंगून, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। दोस्तों इसी प्रकार से हमने मास्टर PDF बनाई है जिसमें 6000 क्वेश्चन आंसर्स कवर किए हैं सभी अलग-अलग सब्जेक्ट के। और अभी दोस्तों ऑफर चल रहा है जिसमें दो फ्री PDF भी दे रहे हैं। पाँच सौ रुपये की बजाय दोस्तों मात्र एक सौ सत्तर रुपये हम ले रहे हैं आपसे, और जिसमें कंप्लीट सब्जेक्ट की, आ, सभी सब्जेक्ट की PDF दे रहे हैं, और वो भी लाइफ टाइम के लिए आप PDF भी निकाल सकते हैं प्रिंट आउट में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप समझिएगा कि एक मंथ का जो रिचार्ज होता है आपका मोबाइल का, इंटरनेट का, उससे भी कम प्राइस में हम आपको ये PDF दे रहे हैं और लाइफ टाइम के लिए, जिसमें आपका बहुत ही बेहतरीन कंटेंट कवर किया है। अगर आप इस PDF से पूरा सिलेबस कवर करना चाहते हैं तो वो भी कवर कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सारे सब्जेक्ट हैं। PDF कैसे लेंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से आप क्लिक करके परचेज कर सकते हैं, या फिर आप हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करना कि सर अब मुझे PDF लेनी है, मास्टर PDF, तो हम आपको लिंक भेजेंगे, वहाँ से भी ले सकते हैं। मास्टर PDF का जो व्हाट्सएप नंबर है दोस्तों वही नीचे स्लाइड में हर एक जगह लिखा हुआ मिलेगा, आप देख लेना। छठा दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत में सबसे बड़ा मिट्टी का वर्ग है, तो राइट आंसर रहेगा कछारी मिट्टी का, यानी कि छठे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। सातवां क्वेश्चन है, आ, कत्था बनाने के लिए किस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग होता है? सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा खैर की लकड़ी का, यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट है, नीलगिरी पर्वतमाला जिस राज्य में स्थित है वह है। तो आठवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है तमिलनाडु, यानी कि आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। देखिए दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? राइट आंसर रहेगा अनाईमुडी, यानी कि नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। दसवां क्वेश्चन है, नदियों की लंबाई के अवरोही क्रम में गोदावरी, महानदी, नर्मदा ता, एवं ताप्ती का सही अनुक्रम कौन सा है? सेशन अच्छा लगे दोस्तों लाइक कर देना भाई, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में भी शेयर कर देना जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं। और ज्योग्राफी या किसी भी सब्जेक्ट की आप पूरी Playlist देखने के लिए यूट्यूब पर सर्च करना है only top study geography playlist, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पे आपको हर एक Playlist का लिंक मिल जाएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा गोदावरी, नर्मदा, महानदी और ताप्ती, यानी कि राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। ग्यारहवा क्वेश्चन है, भारत का दूसरा आ, बड़ा नदी बेसिन है। दोस्तों भारत का दूसरा बड़ा नदी बेसिन कौन सा है? Right answer is Godavari basin, यानी कि ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर बारह है, क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य हैं, तो राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, पुडुचेरी का क्षेत्र विभाजित पाया जाता है। राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा थर्टीन क्वेश्चन का? तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश राज्यों में, यानी कि थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे अधिक लंबा है?
क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे अधिक लंबा है? तो right answer is Gujarat. Question number 14 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 15 है, इनमें से कौन सी नदी बनास घाटी में नहीं बहती है? तो राइट आंसर दोस्तों रहेगा महानदी, यानी कि पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। निम्न निम्नलिखित भारतीय द्वीपों में से कौन सा द्वीप भारत एवं श्रीलंका के मध्य है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा रामेश्वरम, यानी कि सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। सत्रहवां क्वेश्चन है, सरक्रिक विवाद किन दो देशों के मध्य है? दोस्तों सरक्रिक विवाद दो देशों के मध्य है, कौन कौन से? भारत और पाकिस्तान के बीच में, यानी कि सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तट से भारत का औसत समुद्र तल नापा जाता है? दोस्तों अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चेन्नई, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे कैप कोमोरिन के नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों कन्याकुमारी को, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बीसवां क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर दोस्तों कर्नाटक हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. Jhumri Telaiya जो कि रेडियो पर गीतों की फरमाइश के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों, किस राज्य में स्थित है? ये क्वेश्चन एक बार एसएससी में पूछा गया था, तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी, है ना। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा झुमरी तलैया पड़ता है दोस्तों झारखंड में, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए पहले रेडियो पे ना फरमाइश के अकॉर्डिंग गाने चलते थे, तो ये झुमरी तलैया एक गांव है जहां से सबसे ज़्यादा फरमाइश होती थी रेडियो पर, ठीक है ना। कि आप आ, मैं मान लीजिए मैं झुमरी तलैया से हूँ और मेरे को कोई गाना चलवाना है रेडियो पर, तो कॉल करके मैं झुमरी तलैया से हूँ सर मेरा लिए ये गाना चला दीजिए, तो इस प्रकार से ये झुमरी तलैया इसलिए फेमस हो गया। तो राइट आंसर इज़ डी. बाईसवां क्वेश्चन है, सियाचिन हिमनद कहाँ स्थित है?
दोस्तों राइट आंसर रहेगा नुब्रा घाटी के उत्तर में, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा बाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। तेईसवां क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा भू आकृतिक प्रदेश है। तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा प्रायद्वीपीय पठार। तेईसवें का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। चौबीसवां क्वेश्चन है, कोडाई कनाल किस पहाड़ी में स्थित है? तो कोडाई कनाल किस पहाड़ी में स्थित है? तो राइट आंसर इज पालनी पहाड़ी में, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक चोटी भारत में अवस्थित नहीं है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा गुरला मानधाता, यानी कि राइट आंसर इज बी. पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है, मेघालय का पठार है प्रायद्वीपीय पठार का भाग, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, ये आपको याद रखना है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, भारत कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित है? दोस्तों भारत कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सिक्स, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। सत्ताईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अट्ठाईसवां है, निम्नलिखित सेल क्रमों में से कौन भारत का नब्बे प्रतिशत से अधिक कोयला प्रदान करता है? अट्ठाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गोंडवाना क्रम, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। अट्ठाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। अट्ठाईस में से आप लोगों ने कितने सही किए हैं नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा अपना स्कोर। और भारत में सबसे बड़ा मिट्टी का वर्ग कौन सा है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है, इसका भी आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। Only Top Study App को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिएगा, फाइव स्टार की रेटिंग करना, उसके बाद में आपको यहाँ से रेगुलर अपडेट मिलता रहेगा दोस्तों डेली करंट अफेयर का और यूट्यूब की कई फ्री PDF का। अब देखिए मास्टर PDF जो हमारी है इसमें हमने 6000 क्वेश्चन आंसर्स कवर किए हैं, जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया है। ये बहुत ही बेहतरीन PDF है दोस्तों, इसमें बारीकी से बहुत ही बेहतरीन ढंग से सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर्स को कवर किया है जो इम्पोर्टेंट है। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो अब इस PDF से पूरा सिलेबस कवर कर सकते हैं। PDF का प्राइस मात्र वन सेवेंटी रुपीज़ है, इंक्लूडेड ऑल टैक्सेस, इसमें सारे टैक्सेस भी हैं। और आप हमें व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करिएगा या तो कि मास्टर PDF लेनी है, हम आपको वहाँ पर बार कोड या लिंक प्रोवाइड करा देंगे, या फिर आप हमें हमारा लिंक जो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है उससे भी PDF को परचेज कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।